हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kuhad, welcome to my channel. Friends, इस चैनल पर ये जो एक्सल और डबल एक्सल साइज़ के लिए फुल बाजू Cardigan को मैंने बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप सिखाना शुरू किया हुआ है। आज इसका ये पार्ट नंबर आठ है। आज की इस वीडियो में मैं आपको लेफ़्ट साइड के पार्ट में फ्रंट पॉकेट बनाना बताऊंगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो ये देखिएगा फ्रेंड्स, बॉर्डर कंप्लीट करने के बाद जैसे हमने राइट साइड के पार्ट में एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सातवें डिजाइन की चार सिलाई कंप्लीट करके पांचवी सिलाई पर हमने ये पॉकेट के लिए बॉर्डर बनाया था। सेम हमने लेफ़्ट साइड के पार्ट में छः डिजाइन बना के एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सातवें डिजाइन की चार सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। अब हमारी ये पांचवी सिलाई है और सीधी साइड है। तो इसमें देखिए ये वाली जो केबल है और ये केबल है, यहाँ तक हमारे तैंतीस फंदे होते हैं। तो इन तैंतीस फंदों पर हम ये जो बटन पट्टी वाला बॉर्डर है ये बनाएंगे। तो इसमें हम अपने यहाँ तक के फंदों को डिजाइन के अनुसार बना लेते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने ये चार और आठ बारह और दो चौदह फंदे अपने डिजाइन के हिसाब से बना लिए हैं। अब ये जो हमारा डिजाइन है चार के मल्टीपल प्लस एक फंदा एक्स्ट्रा लेने से बनता है, तो चार अट्ठे बत्तीस और एक तैंतीस फंदों में हमारा यहाँ पर ये डिजाइन बनेगा। तो ये जो हमारा बड़ी केबल वाला सातवां डिजाइन है इसकी पांचवी सिलाई है। तो ये जो छोटी केबल है इसमें से देखिए एक फंदे को हम इस तरह से उल्टा बनाएंगे, ऊन को फोल्ड करके और इस तरह से अपनी तरफ ले आएंगे। टाइट वाले फंदे जो धागा है इसको पीछे की तरफ कर देंगे और एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक उल्टा और एक सीधा, तीन फंदे बना के और इसको हम इन तीन के आगे से पीछे की तरफ कर देंगे और इस खींचने वाले को हम ऐसे खींच देंगे। ये धागा आपका ज़्यादा नहीं खींचना चाहिए, नॉर्मल रखिए। फिर धागे को अपनी तरफ कर लीजिए और एक फंदा उल्टा। फिर से ऊन को ऐसे फोल्ड करेंगे, टाइट वाले को पीछे की तरफ ले जाएंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक उल्टा और एक सीधा, और इसे हम इसके आगे से पीछे कर देंगे और खींचने वाले को हम खींच देंगे। धागे को नॉर्मल रखिए। फिर धागा अपनी तरफ, एक उल्टा, फिर ऊन को फोल्ड करेंगे और ऐसे ले आएंगे। टाइट वाले को पीछे की तरफ ले जाएंगे, एक सीधा, एक उल्टा और एक सीधा। अब इस ऊन को हम इस पीछे की तरफ ले जाएंगे और ऐसे खींच देंगे। ऐसे ही आपने यहाँ तक, ये देखिए लास्ट ये जो केबल है इसके इस फंदे तक बुनना है तैंतीस फंदों पर। सेम ऐसे ही बनाते जाइए।
तो ये देखिए, यहाँ तक मैंने डिजाइन को बना लिया है और ये तैंतीसवां फंदा हमारा उल्टा आएगा। अब आगे आप अपने डिजाइन के हिसाब से देखिए, ये दो उल्टे हैं, ये आठ सीधे हैं और आगे बटन पट्टी के फंदों को बनाइए। उल्टी साइड पर देखिए, यहाँ तक के फंदे तो हमारे ये उल्टे हो जाएँगे। उसके बाद ये वाले जो फंदे आपके बनेंगे, ये जो हमारे डिजाइन वाले हैं, जो फंदा इधर उल्टा बनाया वो इधर सीधा हो जाएगा, जो इधर सीधा बनाया है वो इधर उल्टा हो जाएगा। थोड़ा सा मैं आपको बनाकर दिखाऊंगी। पहले मैं इसको ये फंदे और फिर यहाँ तक इसकी बुनाई कर लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ तक के फंदों को मैंने उल्टी साइड से बना लिया। ये तेरह फंदे हमारे बटन पट्टी के, उसके बाद आठ फंदे बड़ी केबल के और दो हमारे ये गैप के उल्टे। अब यहाँ पर देखिए, ये पहला फंदा यहाँ उल्टा है, तो अब हम धागा पीछे करेंगे, ये वाला हमारा सीधा हो जाएगा। फिर धागा अपनी तरफ, एक उल्टा और एक सीधा। बस इतना सा आपने ध्यान में रखना है कि ये वाला फंदा आपका सीधा हो जाएगा तो आगे फिर एक उल्टा एक सीधा सेम बनता चला जाएगा। तो यहाँ पर हमारे ये तैंतीस फंदे जहाँ पर पूरे होते हैं वहाँ तक आप इनको सीधा उल्टा करके बना लीजिए। तो ये देखिए, उल्टी साइड से सिलाई को मैंने बना लिया है, क्योंकि फिर ये आगे के फंदे तो हमारे उल्टे बनेंगे। अब आ गए हम सीधी साइड पर और ये जो हमारा सातवां डिजाइन है इसकी हमारी यहाँ पर ये सातवीं सिलाई है। अब तो ये फंदे उल्टे हो गए, ये सीधे हो गए। यहाँ तक बनाने के बाद अब इस डिजाइन पर ध्यान दीजिए, ये एक फंदा हम तैंतीस में से उल्टा बनाएंगे, फिर हम धागा पीछे करेंगे, ये एक सीधा, फिर धागा अपनी तरफ एक उल्टा। तो तैंतीस फंदे पर जो हमारा बॉर्डर बन रहा है उसके हमने ये तीन फंदे बना के अब ये एक सीधा एक उल्टा एक सीधा, इन तीन फंदों पर डिजाइन बनेगा। तो ऐसे फोल्ड करके अपनी ऊन को आगे ले आइए, टाइट वाले को पीछे की तरफ कर दीजिए, एक सीधा धागा अपनी तरफ, एक उल्टा, फिर धागा पीछे और एक सीधा। इस ऊन को इसके आगे से हम पीछे की तरफ घुमा देंगे। अब फिर एक फंदा उल्टा, फिर इन तीन फंदों पर डिजाइन बनाइए। ऐसे बनाते हुए यहाँ तक आपका डिजाइन बन जाएगा। यहाँ पर भी आपका ये तीन लास्ट के सीधा उल्टा बनेंगे। फिर आगे के जो फंदे जैसे हैं डिजाइन के अनुसार बनाइए। उल्टी साइड से भी जो फंदे आपको जैसे दिखे वैसे बनाकर सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। तो फिर हमारे ये वाले सात डिजाइन कंप्लीट हो जाएंगे और ये जो बॉर्डर डिजाइन है इसकी चार सिलाइयाँ बन जाएगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारी ये सातवां डिजाइन कंप्लीट होता है। अब आठवें डिजाइन के लिए यहाँ पर हमारी केबल ट्विस्ट हो जाएगी और यहाँ पर ये जो हम डिजाइन बना रहे हैं इसकी पांचवी सिलाई बनेगी। तो हमारा जो डिजाइन बनेगा इस सीधे फंदे पर और इस सीधे फंदे पर बनेगा। तो अब ये करते हुए आपने इस सिलाई को बना देना है। फिर उल्टी साइड से जो फंदे आपको जैसे दिखाई दें वैसे बना दीजिए। तो आठवें डिजाइन की फिर हमारी दो सिलाइयाँ बन जाएंगी। तो मैं अब ये आठवें डिजाइन की पहली और दूसरी उल्टी साइड से कंप्लीट कर लेती हूँ। और ये डिजाइन जैसे मैंने पहले भी आपको बनाना बताया सेम तरीके से अब इसको बनाइए।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो हम पॉकेट के लिए बॉर्डर बना रहे हैं, इसकी हमारी यहाँ पर छः सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई हैं। और ये जो हमारी केबल बन रही है, आठवीं जो हमारी ये केबल है, इसकी हमारी यहाँ पर तीसरी सिलाई है और इस बॉर्डर डिजाइन की सातवीं सिलाई। तो इस पर अब ये जो हमने तैंतीस फंदे पर बॉर्डर डिजाइन बनाया है, इसमें से इकतीस फंदे हम बाइंड ऑफ करेंगे। तो देखिए तैंतीस में से एक फंदा हम यहाँ पर उल्टा बुन लेंगे और अब इकतीस फंदों को हम बंद करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर बिल्कुल टाइट फंदा करते हुए दो का एक करेंगे ताकि यहाँ से ढीला ना रहे। अब उसके बाद एक ये और नेक्स्ट वाले दो फंदे, इन तीन का हम यहाँ पर एक फंदा बनाएंगे। फंदे को हम लूज छोड़ेंगे इस तरह से हल्का सा, और नेक्स्ट वाले दो फंदे साथ में लेंगे और दो का एक कर देंगे। फिर हल्का सा लूज रखेंगे, ज़्यादा नहीं, हल्का सा रखेंगे और नेक्स्ट वाले दो फंदे साथ में लेके तीन का एक कर देंगे। ऐसे करते हुए देखिए यहाँ पर आपको पहचान मिलेगी। यहाँ तक के फंदे तो डिजाइन के हैं और ये एक फंदा हमारा ये तैंतीसवां होगा। तो यहाँ तक के फंदों को हमें बाइंड ऑफ कर देना है। तीन का एक, तीन का एक करते जाइए और बंद कर दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बीच में हमारे इकतीस फंदे बंद हो गए हैं। एक फंदा हमने इधर छोड़ दिया था और ये लास्ट में हमने जो तीन का एक किया तो ये हमारा यहाँ पर लास्ट का फंदा बच गया। तो इकतीस बंद हो गए, दोनों तरफ एक एक फंदा हमारा बच गया। अब ये वाले दो उल्टे और ये सीधे और आगे पट्टी के हिसाब से इन फंदों को हम बना लेंगे। तो ये देखिए अब हमारी पॉकेट के लिए यहाँ पर बॉर्डर बन गया है और ये हाथ डालने की यहाँ पर फंदे बंद करने से जगह बन गई। अब इसमें हम नीचे से पॉकेट बनाएंगे। दो ऑप्शन है हमारे पास, या तो आपको जितनी बड़ी पॉकेट चाहिए हो, अगर यहाँ से यहाँ तक की पॉकेट चाहिए तो यहाँ से फंदे उठा लीजिए, इतनी चाहिए तो यहाँ से उठा लीजिए, और नहीं तो फिर ये दूसरा ऑप्शन जैसे कि मैंने राइट साइड में बताया था ये है। तो जैसे कि अब हमने यहाँ पर तैंतीस फंदे लिए हैं अपनी पॉकेट के लिए, तो तैंतीस फंदे तो हमारे ये हो गए, तीन फंदे इधर एक्स्ट्रा रखेंगे, तीन फंदे इधर के एक्स्ट्रा, तो तैंतीस और छः थर्टी नाइन, थर्टी नाइन फंदे डाल के पहले तो हम सीधी साइड से सीधा और ये उल्टी साइड से उल्टा बनाएंगे। पॉकेट की लेंथ आपको अपने हिसाब से रखनी है कि हमें कितनी बड़ी पॉकेट चाहिए है। तो मैंने जो पॉकेट बनाई है वो देखिएगा, काफ़ी लंबी बनाई है, ये देखिएगा, ये हमारी पॉकेट यहाँ तक की हो गई है, इतने हिस्से तक यहाँ हमारी ये सिलाई होगी। तो जो बड़ा फ़ोन है वो इसमें आसानी से आ जाएगा। तो पहले आप प्लेन बनाइए, उसके बाद ये नाप लीजिएगा। ये हमारा देखिए छठा डिजाइन, ये सातवां डिजाइन, क्योंकि सातवें डिजाइन की ये चार सिलाई बना के फिर हमने बॉर्डर डिजाइन बनाया। उसके बाद आठवें डिजाइन की चार सिलाई जहाँ पर हमारी चौथी सिलाई पर हमें इसको अटैच करना है, तो आठवें डिजाइन की तीन सिलाइयाँ बन चुकी हैं।
तो अब यहाँ पर भी मैंने देखिए, ये कुछ हमने प्लेन बनाया, उसके बाद ये छठ छठी जो हमारी केबल है, ये वाली ये हो गई, सातवीं केबल हो गई और ये जो आठवें डिजाइन की केबल है, इसकी हमने तीन सिलाइयाँ यहाँ पर बनाई हुई है। अब चौथी सिलाई हमारी उल्टी साइड से इसमें भी बनेगी और इसमें भी बनेगी, तो साथ के साथ हम अपनी पॉकेट को यहाँ अटैच करेंगे। तो अब हमें क्या करना है, ये काफ़ी आसान रहता है इस तरह से बना के, फिर बाद में हम आराम से सिलाई कर सकते हैं, झोल नहीं आता इसमें। इसको हम ऐसे रख लेंगे क्योंकि ये जो सीधा हिस्सा है इस हिस्से के उल्टी साइड पर अटैच होना चाहिए, क्योंकि जब ऐसे अटैच होगा तो देखिए ये जो हमारी पॉकेट में से ये दिखेगा, ये यहाँ सीधा आ जाएगा। तो इसको आपने ऐसे पकड़ना है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, देखिए ध्यान दीजिएगा, इसमें हमने डाले हैं तीन फंदे इधर एक्स्ट्रा, तीन फंदे इधर एक्स्ट्रा, तैंतीस फंदे हमारी पॉकेट के। यहाँ पर जो हमारे तैंतीस थे, तैंतीस में से हमने इकतीस फंदे बाइंड ऑफ कर दिए हैं, एक फंदा इधर रख लिया, एक फंदा इधर रख लिया है। तो अब यहाँ पर ये वाला फंदा तो है और तीन फंदे जो हमने एक्स्ट्रा डाले, तो ये वाले चार फंदे छोड़ के इन फंदों को हम बुन लेंगे। तो ये देखिए ये चार फंदे हमारे बच गए हैं। अब इस जो हमारी पॉकेट हमने बनाई है इसको हम ऐसे पकड़ लेंगे और इनको अब हम अटैच करेंगे। चार फंदे ये वाले और चार ये वाले, इन आठ के हमें चार करने हैं क्योंकि दो का एक दो का एक होगा तो ये हमारा यहाँ पर अटैच हो जाएगा। अब देखिए ये वाला फंदा हम उतार के इस वाली सिलाई पर ले आएंगे, इधर से इस वाली सिलाई पर ले आए और यहाँ हम दो फंदे का एक फंदा बना देंगे। ठीक है, अब फिर से इस फंदे को हम लेंगे और इस सिलाई पर ले आएंगे और दो का एक फंदा बना देंगे। फिर से इसको लाएंगे और यहाँ दो का एक फंदा हम बना देंगे। फिर से इसको लाएंगे और यहाँ डाल देंगे और दो का यहाँ एक फंदा हम बना देंगे। तो देखिए इन आठ से हमारे चार फंदे हो गए, यहाँ बाजू हमारी अटैच हो गई है। अब हम क्या करेंगे, इसको छोड़ देंगे और ये जो पॉकेट वाले फंदे हैं लास्ट में चार फंदे रहने तक बाकी के फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे, क्योंकि आठवें डिजाइन की यहाँ पर चौथी सिलाई बन रही है हमारी, तो चार फंदे रहने तक बीच के फंदों को उल्टा बनाइए। तो ये देखिए इन फंदों को मैंने बना लिया और अब हमारे पास ये चार फंदे बच गए। वापस से अपनी इस सिलाई को लेंगे और यहाँ लेकर आएंगे। अब देखिए अगर इस फंदे को हम यहाँ पर लाकर डालते हैं ना तो यहाँ से थोड़ा ही ढीलापन आएगा। अब हमें क्या करना है, ये जो अपनी तरफ वाला फंदा है ना इसको उतारेंगे और इस हाथ की सिलाई पर डाल देंगे और इन दो का पहले हम यहाँ पर एक फंदा टाइट सा बना देंगे। ऐसे में फिनिशिंग अच्छी आती है। तो ये सिर्फ एक बार करना है। अब इधर से फंदा लेंगे और अपनी तरफ़ की सिलाई पर लाएँगे, क्योंकि इसमें आसानी होती है ऐसे करने में। दो का एक कर देंगे, फिर बैक साइड से एक फंदा उतारेंगे, अपनी सिलाई पर डाल लेंगे, दो का एक कर देंगे, फिर से इस फंदे को लाएँगे, यहाँ डाल लेंगे और दो का एक कर देंगे। तो यहाँ भी हमारी पॉकेट अच्छे से अटैच हो गई। आगे के फंदों को हम उल्टा बुनेंगे। तो यहाँ आठवें डिजाइन की चार सिलाइयाँ हमारी कंप्लीट होती हैं। पॉकेट हमारी यहाँ पर अटैच हो चुकी है। अब इधर से हमारी सीधी साइड से आठवें डिजाइन की पांचवी सिलाई होगी। और आपने फिर इसको बिल्कुल देखिए, जब इसकी सिलाई करो तो ऐसे करके इसको ऐसे सीधा कर लेना है। आप इसमें एक या दो, एक मार्कर यहाँ पर लगा दीजिए, एक यहाँ पर और एक यहाँ पर सिलाई करते टाइम, तो फिर आपका ऊपर का और नीचे का जो पार्ट है पॉकेट वगैरह का वो खींचेगा नहीं। तो बारीक बारीक टाँके लगाकर सुई से आप इसकी यहाँ से ऐसे सीलते हुए यहाँ तक सिलाई कर दीजिए, तो पॉकेट अच्छे से आपकी बन जाएगी। अब मैं आपको डिजाइन सेट करके दिखाती हूँ। ये देखिएगा, ये चार फंदे यहाँ उल्टे, एक दो तीन चार, और उसके बाद ये हमारे आठ फंदे यहाँ सीधे आएँगे, एक दो तीन और ये चार पाँच छः सात और ये आठ। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और दो फंदे उल्टे। अब देखिए ये हमारी तीन फंदे वाली केबल है जो हमारी नीचे से देखिए बनती हुई आ रही, तो यहाँ पर हमारी छूटी थी, सेम बनेगी। अब हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ से इसमें डालेंगे सिलाई में, क्योंकि इधर से डाल लीजिए ताकि ये जो जोड़ है ना आपका अच्छे से मिल जाएगा। और एक दो, ये जो बीच वाला है ना तीनों के, इसमें यहाँ डालिए और इस धागे को पहले से ही आप पीछे कर लीजिएगा ऐसे, और फिर यहाँ से डालकर इसके बीच में से एक फंदा एक्स्ट्रा बनाकर ले आइए, बहुत अच्छी फिनिशिंग आएगी। उसके बाद ये तीन सीधे बनाइए, एक दो और ये तीन। यहाँ अंगूठा रखिए, जहाँ आपने पहले सिलाई डाली वहीं सिलाई डालकर एक फंदा और एक्स्ट्रा ऐसे बनाकर ले आइए। तो देखिए छोटी केबल यहाँ पर आपकी एडजस्ट हो गई है। फिर ये दो उल्टे आठ सीधे, फिर ये ये केबल आ जाएगी। फिर इस तरह से करते हुए मैं यहाँ पर भी आपको बताती हूँ। तो यहाँ तक देखिए सेम सेम फंदे आपको दिख रहे हैं, वैसे बनाइए। तो देखिए यहाँ पर भी आप जैसे यहाँ पर बनाए हो ना ऐसे बना लेना, तो ये जो इसका कोना है ना पॉकेट का, ये बहुत अच्छा अटैच होगा। तो देखिए यहाँ पर भी एक दो और ये वाला तीन, इन तीन फंदों पर ये केबल बनेगी। तो इसके ये वाला जो यहाँ पर आपने बाइंड ऑफ किया था, यहाँ से सिलाई को आप यहाँ पर करके और यहाँ से डाल दीजिएगा। इन दोनों को थोड़ा सा यहाँ पर आपको लगेगा कि थोड़ा टाइट हो रहा है, लेकिन इनको ऐसे करके जब आप यहाँ से इसको डाल के और एक फंदा इसमें से ऐसे एक्स्ट्रा बना लीजिए, ये बहुत अच्छा अटैच हो जाएगा। फिर यहाँ इन तीन फंदों को आप सीधा बनाइए, एक दो और ये तीन। अब जहाँ से पहले सिलाई डाल डाली उसी छेद में फिर से सिलाई को डालिए और एक बार फिर से एक एक्स्ट्रा फंदा बनाकर ले आइए। देखिए इसी केबल के ऊपर आपकी केबल आ गई है। अब आगे फिर अपने डिजाइन के अनुसार सिलाई को कंप्लीट कीजिए और उल्टी साइड से जैसे हमारा डिजाइन बनता है वैसे बनाइए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, लेफ़्ट साइड के पार्ट में भी हमारी फ्रंट पॉकेट बनके तैयार हो गई है। सिर्फ इसकी सिलाई करना बाकी है, वो आप कर लीजिएगा। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और शेयर कर दीजिए। अब हमें क्या करना है, सिर्फ ये जो डिज़ाइन मैंने बनाना बताया हुआ इस डिज़ाइन को कंटिन्यू करते हुए इसकी जो लेंथ है वो हमें आर्म होल तक बनानी है। तो इसकी नेक्स्ट वीडियो में फिर मैं आपको लेफ़्ट और राइट दोनों पार्ट में मुड्डे की घटाई करना और गले की घटाई करना बताऊंगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिए। आज की इस वीडियो में इतना ही। चैनल पर सबको सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लेना, ताकि आने वाली सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.